नमस्ते friends, welcome to Kishalay Art School and I am your host Rahul Majumdar. Kishalay Art School के इस वाले वीडियो ट्यूटोरियल में मैं हमेशा आप सभी के सामने दुनिया के चुनिंदा कुछ ग्रेट आर्टिस्ट और उनके द्वारा किए गए कुछ ग्रेट वर्क्स के बारे में बताने की कोशिश करता हूं। आज भी मैं आप सभी के सामने हाजिर हुआ हूं दुनिया के top most great artist Paul Gauguin और उनके द्वारा किए गए एक बेहतरीन पेंटिंग, वो है self portrait with portrait of Emile Bernard. ये Paul Gauguin का Self-Portrait है और उसी पोर्ट्रेट में हमें यानी दर्शकों को एक और पोर्ट्रेट दिखाई दे रहा है। वो दूसरा वाला पोर्ट्रेट है Emile Bernard का। इस पोर्ट्रेट को आप लोग जो देख रहे हैं इसको विविडली देखिए। इस दौर में यानी 1888 में Vincent van Gogh, Paul Gauguin और Emile Bernard, ये सभी फ्रेंड्स क्या करते थे, एक दूसरे के साथ अपने पेंटिंग या पोर्ट्रेट शेयर करते थे, एक दूसरे को गिफ्ट भेजते थे। ये गिफ्ट वाला जो सिस्टम था पेंटिंग भेजने का, ये एक अलग ही नजरिया था। 1888 में यानी नाइनटीन्थ सेंचुरी में आप सोच सकते हैं पेंटिंग कैसा था। अब उसके बाद जब Vincent van Gogh, Emile Bernard और Paul Gauguin painting स्टाइल को एक अलग ही रूप देने की कोशिश कर रहे थे, Paul Gauguin के मुताबिक ये वाला Self-Portrait जो Paul Gauguin ने बनाया था 1888 में, ये एक एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग था। हम सभी जानते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग होता क्या है, एक अलग ही नजरिया, फॉर्म को तोड़ना, somewhere colours affections, somewhere emotions touch, somewhere एक अलग ही geometrical forms, those are called, यानी उन सभी को बोला जाता है एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग। बट इस पेंटिंग को आप लोग गौर से देखिए, इस पेंटिंग को Paul Gauguin ने बोला था ये एक एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग है। अब हम लोग देखते हैं इस पेंटिंग को बाहरी नजरिया। पहले आप लोग देख ले इस पेंटिंग में क्या-क्या कलर दिया गया है। इस पेंटिंग में येलो है, इस पेंटिंग में व्हाइट है, ब्लू है, ब्राउन है, ब्लैक है, इस पेंटिंग में रेड है, ऑरेंज है, little bit of pink effect है, इस पेंटिंग में ग्रीन है, इस पेंटिंग में ब्राउन भी है, ऑकर ग्रीन भी है। लगभग बहुत वार्म से लेके कूल कलर सभी का सम्मिश्रण है इस पेंटिंग के ऊपर। और इस पेंटिंग को आप लोग गौर से देखिए, इस पेंटिंग को देखने से ही पता चल रहा है इस पेंटिंग को वेल फिनिश नहीं किया गया है, यानी well created art, so called well created art, जिसको देख के बोला जा सकता है ये फिनिश्ड वर्क है, ये वाला फिनिश्ड वर्क नहीं था।
इस वर्क को आप लोग देखिए, ये एक पोर्ट्रेट है। एक पोर्ट्रेट के अंदर दूसरा पोर्ट्रेट, यानी पहला पोर्ट्रेट जो कैनवस के लेफ्ट साइड फ्रंट में कॉर्नर में है वो है Paul Gauguin का Self-Portrait, और ऊपर देखिए राइट कॉर्नर ऊपर में एक छोटी सी बॉक्स के अंदर एक पोर्ट्रेट है, ये है Emile Bernard का, Paul Gauguin का पेंट। अब हम इस पेंटिंग में देखते हैं बैकग्राउंड है येलो बैकग्राउंड और उसमें फ्लोरल टच दिया गया है। दो फ्लावर एक साथ एक गुच्छ में है, लिप है और उनका जो एकदम छोटी छोटी जो फ्लावर उगने से पहले कली होता है वही है। तो आप लोग वहां पर भी देखिए, आप सभी को देख, आप सब देख पा रहे हैं कि पूरा पेंटिंग में एक लाइनिंग का इस्तेमाल किया गया है, एवरीवेयर लाइनिंग है। और ये लाइनिंग सिर्फ Paul Gauguin ने किया है ऐसा नहीं है, Emile Bernard जिसने टॉप में यानी ऊपर कैनवास के ऊपर राइट साइड में जिन्होंने अपना पोर्ट्रेट भी बनाया है वो भी देखिए बॉर्डरिंग करके बनाया है। पर ये अलग नजरिया है कि बर्नार्ड ने जो पोर्ट्रेट किया है वो पोर्ट्रेट करने की जो बेसिक लाइंस है पहले उन्होंने वो दिया था, उसके ऊपर ग्रीन कलर एक इफेक्ट दिया था। वो बॉर्डर लाइनिंग आप लोग रेड से देख सकते हैं और उससे बहुत ज्यादा इफेक्टिव वर्क था Paul Gauguin का। Paul Gauguin के इस वर्क में आप लोग देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं ये पेंटिंग है कहां। ये पेंटिंग है एम्स्टर्डम में, विंसेंट वैन गॉग म्यूजियम में। म्यूजियम अथॉरिटी के पास ये पेंटिंग अभी मौजूद है। इस पेंटिंग को आप लोग गौर से देखिए। इस पेंटिंग में अनफिनिश्ड वर्क है। इस पेंटिंग में कलर्स देखिए, क्या-क्या कलर्स है। बहुत बेहतरीन तरीके से सभी कलर्स को इस्तेमाल किया गया है, कूल से लेके वार्म कलर तक। यहां पर देखिए ऑरेंज आप देख सकते हैं, रेड है, ब्राउन है, ब्लू है, ऑकर है, यहां पर येलो है, यहां पर पिंक है, ब्लैक है। सभी कलरों का बहुत बखूबी तरीके से यहां पर इस्तेमाल किया गया है। ये एक दौर था जब एक पेंटर दूसरे पेंटर को अपनी पेंटिंग गिफ्ट में देते थे। ये एक अलग ही नजरिया था। और इस पेंटिंग को प्राप्त करने के बाद इस पेंटिंग को भेजा गया था विंसेंट वैन गॉग को, और इस पेंटिंग को प्राप्त करने के बाद विंसेंट वैन गॉग बहुत खुश हुए थे। और उसी दौरान विंसेंट वैन गॉग ने भी एक पेंटिंग Paul Gauguin को गिफ्ट के स्वरूप प्रदान किया था। अगले वीडियो में शायद उसके बारे में कुछ चर्चा करेंगे। तो पहले इस पेंटिंग को गौर से देख ले। इस पेंटिंग में लाइनिंग बहुत बढ़िया है और यहां पर देखिए Paul Gauguin को शार्प आईज है और ये ऐसा लग रहा है कि एक पोर्ट्रेट नहीं है, समथिंग कुछ कहने की कोशिश कर रहा है जिसको देख के एग्जैक्टली व्यूअर सोच सकता है कि ये पर्सन है क्या, ये पर्सन क्या है और ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है। एट ए ग्लेंस कैमरा के सामने एक click, no. At a glance canvas के सामने खुद को बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करके पोज देने वाला कैरेक्टर, नो। यहां पर एक सपन में खोया हुआ कोई इंसान, कुछ खोजी इंसान, इस तरीके का एक इफेक्ट इस पोर्ट्रेट में देखा जा सकता है। यहां पर जो एमिली बर्नार्ड ने बैकग्राउंड में जो पोर्ट्रेट किया है उस पोर्ट्रेट को भी देखिए, वो बहुत ही अनफिनिश्ड वर्क है, पर वहां पर एमिली बर्नार्ड ने जो बाद में पोर्ट्रेट किया है उस पोर्ट्रेट को आप लोग गौर से देखिए, उसमें देखिए ग्रीनिश एक इफेक्ट है। जो Paul Gauguin के जो क्लॉथ है उस क्लॉथ में जो ग्रीनिश इफेक्ट है उससे एक सिमिलर इफेक्ट क्रिएट किया गया है। यानी कि इसमें इस पूरे पेंटिंग प्रोसेस में, कंप्लीट होने वाले पूरे पेंटिंग प्रोसेस में एक कलर के हार्मोनी यहां पर मौजूद है। ये बहुत बढ़िया बात है। और ये पेंटिंग का जो साइज है, इस पेंटिंग का साइज है तकरीबन 44.5 सेंटीमीटर बाय 50.3 सेंटीमीटर का। ये एक बहुत बढ़िया पेंटिंग है। दोस्तों, आप लोग इस पेंटिंग को देख के बार-बार देखिए तो आप सभी को पता चल जाएगा कितना बढ़िया किस्म का ये एक पेंटिंग है। और इस पेंटिंग में टुवर्ड्स लोअर सेक्शन देखिए एक लाइन लिखा गया है और उसके नीचे Paul Gauguin द्वारा अपना सिग्नेचर और 88 लिखा गया है। ये एक बढ़िया वाला पेंटिंग है। आप लोग बार-बार देखिए तभी आप लोगों को समझ में आएगा ये पेंटिंग असल में क्या कहने की कोशिश कर रहा है। मैंने ये पेंटिंग बार-बार देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं सोच रहा था आप सभी से इस पेंटिंग के बारे में शेयर करूं, कुछ बातें बताऊं जो मुझे जानकारी हो रहा है। मुझे ये आप सभी से इसका जो जानकारी वो शेयर करने में बहुत आनंद आ रहा है। मेरे चैनल Kishalay Art School को आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि मुझे आगे भी इस तरीके का वीडियो करने में उत्साह मिलता रहे।
और सब्सक्राइब ज़रूर।
आप सभी जो ये वीडियो संपूर्ण तरीके से इस वीडियो को आप सभी ने जो देखा है उसके लिए आप सभी को असंख्य धन्यवाद। आज का वीडियो इतना ही। आप सभी से मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। आज के लिए इतना ही। नमस्ते and thank you of all friends.